बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं mohammad fayyaz vdotutorials.com की जानिब से आप लोगों के लिए एक नई वीडियो के साथ। तो व्यूअर्स, इस वीडियो के अंदर हम लोग concept of programming with PHP run किए हुए हैं। तो व्यूअर्स, PHP के अंदर आ, हम लोग काफ़ी आगे तक जा चुके हैं। अभी उस तरह से बिल्कुल ट्रूली अभी हम हम लोग प्रोग्रामिंग तक पहुँचे नहीं है, लेकिन अभी हम लोग चलेंगे ये दो तीन वीडियोस के बाद। और व्यूअर्स, इस कोर्स के एंड के अंदर हम लोग एक प्रोजेक्ट भी हम लोग बनाएंगे, ठीक है, एक DBMS बनाएंगे जिसके अंदर हम लोग डेटा एंटर भी कर सकेंगे, रिट्राइव भी कर सकेंगे, सर्च भी कर सकेंगे। कोई छोटा सा हो सकता है स्कूल मैनेजमेंट सिस्टम ही बनाएं हम। तो व्यूअर्स, अब आगे चलते हैं और और कोड की आप जो है वो टेंशन ना लें, क्योंकि कोड इसके अंदर आपको आ, मिल जाएगा। अगर आप जाएं vdotutorials.com पे और वीडियो के नीचे जो डाउनलोड सोर्स है वहाँ पर आप उसका कोड हासिल कर सकते हैं। और व्यूअर्स, अगर आप हमारी ये पहली वीडियो देख रहे हैं तो आपको बहुत प्रॉब्लम होगी, क्योंकि हम लोग काफ़ी आगे तक चल चुके हैं, क्योंकि PHP एक server side scripting language है और इसके अंदर server की ज़रूरत भी पड़ती है। तो आपको सबसे पहले ज़ैम्प ट्यूटोरियल देखना ज़रूरी है कि किस तरह से आप PHP को रन कर सकते हैं अपने पास। तो व्यूअर्स, आज की वीडियो के अंदर हम लोग PHP का date function देखेंगे, ठीक है। हम लोगों को टाइम एंड डेट की ज़रूरत पड़ती है शो करने के लिए। तो मैं आपको बताता हूँ कि PHP का date function हमें इसमें हेल्प करता है। तो हम अपने पेज को आके रन कर देते हैं, local host slash P H P C. Viewers, ये अब आपको मालूम होगा कि ये मैंने क्या किया है, ठीक है, और ये हमारा प्रीवियस काम था। तो व्यूअर्स, अब हम लोग PHP के date function की तरफ चलते हैं, जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट भी है, ठीक है, इसकी बहुत ज़रूरत पड़ती है। तो व्यूअर्स, कोई इतना डिफ़िकल्ट नहीं है date function, ठीक है। और तो व्यूअर्स, अब हम लोगों को ऑब्वियस सी बात है एको करना है, ठीक है, और PHP का एक builtin function है डेट, क्योंकि हम डेट प्रिंट कराना चाहते हैं। तो व्यूअर्स, इसके तो काफ़ी स्ट्रिंग्स हैं, ठीक है, और मैं यहाँ पर प्रिंट कराता हूँ स्मॉल जे, ठीक है। इसके कुछ कोड्स हैं, बहुत सारे हैं, जिससे हम डेट और डे और टाइम और मंथ तरह तरह से प्रिंट करा सकते हैं, कभी ब्रिटिश टाइप का और कभी किस टाइप का और किस टाइप का। लेकिन व्यूअर्स, ये आपको आप मज़ीद जो है वो इसको आ, देख लीजिएगा, नेट पे सर्च कर लीजिएगा, क्योंकि इसके बहुत सारे स्ट्रिंग्स हैं, बहुत सारे हैं, तो फिर बंदा कंफ्यूज हो जाता है ये देख देने। तो व्यूअर्स, मैंने जस्ट क्या काम किया है, अभी इसको रन करके देख लेते हैं कि मैंने जस्ट डेट लिखा है और उसके अंदर वन लिख दिया, जे लिखा है। तो व्यूअर्स, मैं एक काम ये कर लेता हूँ, यहाँ पे बी आर डाल देता हूँ, वरना कंफ्यूजन हो जाएगी हम लोगों को। बी आर डाल देता हूँ ताकि, और बी आर। तो व्यूअर्स, अभी मैंने जो डेट और उसके अंदर जे लिखा है, तो व्यूअर्स ये हमारे पास हमारी हमारे पास आज की डेट प्रिंट करा रहा है, ठीक है। ये जे ट्वेंटी सेवन, ठीक है, ये हमारे पास ट्वेंटी सेवन जो है वो हमारे पास डेट प्रिंट करा रहा है ट्वेंटी सेवन, ठीक है। मैं इसके अंदर कुछ टेक्स्ट लिख देता हूँ, टुडे is T O D A Y is today is concatenation. तो व्यूअर्स 27 इसने हमारे पास प्रिंट कराया था, तो मैं एक चीज़ यहाँ पर और लिख देता हूँ कैपिटल एस। तो व्यूअर्स अब आप देखिएगा कि ये क्या करता है, मैं आपको इसके स्ट्रिंग्स बता रहा हूँ। तो व्यूअर्स अब आप यहाँ देखें कि टुडे इज़ 27 आ रहा था, जैसे ही मैंने कैपिटल एस लगाया तो उसने टी एच भी लगा दिया, यानी ट्वेंटी सेवेंथ। हमारी मर्जी है हम लोग किस तरह से डेट को शो करना चाहते हैं। और फिर टुडे इज़ ट्वेंटी सेवेंथ और मैं बैक स्लैश लगा के इसमें ऑफ। अच्छा, फिर मुझे मंथ शो करना है तो फॉर एग्जांपल मैं ज़रा स्मॉल एम डाल के देखता हूँ, तो स्मॉल एम से हमारे पास मंथ आता है। मैं देखता हूँ ये किस स्टाइल में देता है month. Today is twenty seventh of. तो व्यूअर्स यहाँ हम नंबर में मंथ चाहें तो हम स्मॉल एम दे देते हैं, और अब हम कैपिटल एम देकर देखते हैं। तो व्यूअर्स इस तरह इसके बहुत सारे स्ट्रिंग हैं, इसके बहुत सारे कीवर्ड्स हैं इसी तरह से, तो ये आपको खुद ही देखने होंगे, नेट से देख लीजिएगा, कोई इतना प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन बहुत सारे हैं, इसलिए मैं इस पर इतनी मैंने फोकस नहीं की, मैंने जस्ट आपको बता दिया कि किस तरह से हम लोग डेट का फंक्शन यूज़ कर सकते हैं। तो व्यूअर्स अब कैपिटल एम जब मैंने डाला तो ए पी आर आ गया, और व्यूअर्स ये आपके सिस्टम की डेट उठाएगा, ये बात याद रखिएगा, या तो फिर जहाँ पर आपका प्रोजेक्ट डिप्लॉय है server पे वहाँ की डेट उठाएगा, अगर सिस्टम में है तो आपके कंप्यूटर में है तो आपके कंप्यूटर की डेट उठाएगा। तो व्यूअर्स आप देख रहे हैं कि किस तरह से हम लोग डिफरेंट डिफरेंट तरह से डेट लेकर आ रहे हैं। और व्यूअर्स मैं अब यहाँ पे कैपिटल एफ लिखता हूँ, ठीक है। तो अब आप ये देखिएगा कि यहाँ पर ये किस तरह से डेट देगा हमें। <clears throat> तो व्यूअर्स अब यहाँ पर है पूरा दे रहा है अप्रैल, यानी कि स्मॉल एम से आपके पास zero one zero two zero three two zero twelve तक आएगा। स्मॉल एम से कैपिटल एम से आपके पास तीन वर्ड्स आएंगे सिर्फ, A P R April, M A Y May, J U N June और जे ए एन जनवरी, एफ ई बी फेब्रुवरी। तो व्यूअर्स इस तरह से ये जो है आप, आप इस तरह से इसके बहुत सारे स्ट्रिंग्स हैं और उन स्ट्रिंग्स के अंदर आप देख सकते हैं कि किस किस तरह से हम लोग डेट को शो कर सकते हैं। और व्यूअर्स तो इसके साथ अभी हम लोग आगे चलते हैं, इससे हम लोग डेट के फंक्शन से टाइम्स वगैरह भी शो कर सकते हैं, टाइम भी शो कर सकते हैं काफ़ी इजीली, और वो सिस्टम और ये जो टाइम है वो वही शो करेगा जो आपके सिस्टम का होगा या आपके server का होगा। तो व्यूअर्स अभी हम लोग एक चीज़ इसके अंदर ईयर भी शो कर देते हैं। तो व्यूअर्स ईयर आपको सिंपली मैं यहाँ पर स्लैश लगा देता हूँ, ठीक है, स्लैश लगा के और कैपिटल वाई। तो व्यूअर्स ये आपकी मर्जी है, आप बीच में क्या लगाना चाहें, जिस तरह से डिस्प्ले कराना चाहें। तो कैपिटल वाई मैंने लगा दिया व्यूअर्स थोड़ी सी डिस्टर्बशन हो रही है माउस की वजह से। तो व्यूअर्स मैंने कैपिटल वाई लगा दिया, तो आप देख रहे हैं कि 2017 आ रहा है हमारे पास, ठीक है। तो ईयर से हमारे पास 2017 आ गया। तो व्यूअर्स मैंने यहाँ पर एक स्ट्रिंग लिखा था टू डे इज़, और फिर उसके बाद हमने कैपिटल स्मॉल जे से हमने डे प्रिंट कराया 27, ठीक है। और फिर एस कैपिटल एस से हमने टी एच यानी इसको ब्रिटिश टाइप कहते हैं मेरे ख्याल में, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ, और फिर मंथ। मैंने आपको तीन स्ट्रिंग बताए, इसके तीन कीवर्ड्स बताए, स्मॉल एम, कैपिटल एम और एफ, ठीक है। इसके डिफरेंस भी आपको आइडिया होगा। और फिर उसके बाद वाई यानी एयर हमारे पास आ रहा है। और फिर डेट के और डे शो करने के और भी तरीके हैं, ठीक है। मैं अब जे की जगह ना स्मॉल डी लिख देता हूँ, एस को हटा देता हूँ, देखते हैं क्या होगा हमारे पास। स्मॉल डी मैंने लिखा, ठीक है। और अब देखते हैं कि हमारे पास डे किस तरह से आता है हमारे पास, क्या सैटरडे संडे में करके आता है। तो व्यूअर्स अब आप देख रहे हैं टुडे इज़ 27, अच्छा डी स्मॉल डी से जस्ट 27 आएगा आपके पास, जैसे जे से आ रहा है वैसे ही स्मॉल डी से आ रहा है। और अब हम कैपिटल डी करके देखते हैं, और कैपिटल डी किया हमने। तो व्यूअर्स ये कुछ स्ट्रिंग्स हैं जो मुझे याद हैं, और व्यूअर्स इसके बहुत सारे हैं, मैं आपको बताऊं बहुत सारे कीवर्ड्स हैं, आप जाकर सर्च करिएगा तो आपको पता चल जाएगा। तो व्यूअर्स अब यहाँ पर हाँ टी एच यू, तो व्यूअर्स ये थर्सडे जो है स्मॉल कैपिटल डी से आपको ये डे, डे के इंग्लिश में शुरू के तीन वर्ड्स देगा, ठीक है, टी एच यू। तो व्यूअर्स अब आप समझ रहे होंगे कि डेट हम लोग किस तरह से शो कर सकते हैं। और व्यूअर्स इसी के साथ हम लोग टाइम भी शो कर सकते हैं। और व्यूअर्स इसके बहुत सारे तरीके हैं, आप डे, मंथ, ईयर, डे किसी भी तरह से शो कर सकते हैं। आपको नेट पे जाके सर्च करना पड़ेगा थोड़ा सा इसके हवाले से, ठीक है। और व्यूअर्स अब हम लोग इसके साथ टाइम शो करना चाहते हैं, तो टाइम में सबसे पहले क्या होता है, आवर्स यानी आवर्स शो करना चाहते हैं, तो मैं एच लिखता हूँ। तो व्यूअर्स अब आप देखिएगा, बल्कि मैं इसके बीच में क्या काम कर देता हूँ, इस तरह से डाल देता हूँ ताकि आपको आइडिया हो जाए। एच से आप देखिएगा आपके पास आवर्स शो हो जाएंगे, जो आपके सिस्टम में इस वक्त चल रहा है टाइम वो होगा, ठीक है, और या तो फिर आपके server पे होगा। तो व्यूअर्स आवर्स अब यहाँ पर आपको शो कर रहा है छः सिक्स, ठीक है, फाइव ज़ीरो फाइव, ठीक है। अब हम लोग इसके अंदर मिनट शो करना चाहें तो आ, मैं इसके अंदर आवर्स के बाद आई से मिनट शो कर देता हूँ, ठीक है। तो व्यूअर्स अब आपके पास मिनट्स भी आ जाएंगे, आप चाहे माइक्रो सेकंड, नैनो सेकंड, जो चीज़ भी दिखाना चाहें आप इजीली इसके अंदर शो करा सकते हैं। तो व्यूअर्स उसके बाद हमारे पास मिनट्स भी आ गए, पाँच बज के चार मिनट्स हो रहे हैं, ठीक है, फाइव ज़ीरो फोर, और ये हमारे पास मिनट्स भी आ गए। और व्यूअर्स हम लोग इसके अंदर ए एम पी एम या ट्वेंटी फोर आवर्स वाला फॉर्मेट भी दिखा सकते हैं। तो उसके बाद हम लोग अगर सेकंड दिखाना चाहें एस दिखा सकते हैं, ठीक है। अब ये एस से हमारे पास सेकंड आ जाएंगे स्मॉल एस से। तो व्यूअर्स इसके दरमियान में आप जिस चीज़ से डिस्टिंक्शन करना चाहें या तो आप कर सकते हैं, कोई इशू की बात नहीं है। मैं मेरी आदत है ज़्यादातर मैं कॉलन लगा देता हूँ, तो एक सेकंड हो रहा है, ठीक है, पाँच बज के पाँच मिनट एक सेकंड। अभी आपने देखा कि टाइम चेंज भी हो गया। और व्यूअर्स हम लोग A M P M show करना चाहें तो सिंपली हम लोग क्या काम कर सकते हैं, यहाँ मैंने टर्मिनेटर लगा दिया, स्मॉल ए लिखेंगे तो आपके पास ए एम पी एम जो भी हो रहा होगा वो शो हो जाएगा। और फिर हम लोग कैपिटल ए लिख के देखते हैं, तो व्यूअर्स इस वक्त ए एम हो रहा है, ठीक है। और हम लोग कैपिटल भी लिख सकते हैं, कैपिटल लिख के देख लेते हैं कि क्या रिजल्ट आ रहा है हमारे पास। तो व्यूअर्स इस तरह से डेट और टाइम शो करने के काफ़ी स्ट्रिंग हैं, काफ़ी तरीके हैं। मैंने जस्ट आपको तरीका बता दिया कि आपने डेट का फंक्शन लिखना है और फिर उसके अंदर ही आपने सारा का सारा काम करना है जिस तरह से आपकी रिक्वायरमेंट है, जिस तरह से आप शो करना चाहते हैं। और व्यूअर्स आप php date लिखेंगे, फॉर्मेट लिखेंगे तो काफ़ी कुछ आपको मिल जाएगा। इसका इत-, इतना ज़्यादा है, जब आप देखेंगे तो आप खुद कंफ्यूज हो जाएंगे। बस ये कि जो आपको अच्छा लगे आप वही शो करिए। तो व्यूअर्स कैपिटल में, कैपिटल ए से कैपिटल में ए एम पी एम हमारे पास शो हो रहा है। और व्यूअर्स आप ट्वेंटी फोर आवर्स वाला, अ, फॉर्मेट भी इस पर शो कर सकते हैं। और तो व्यूअर्स अब मैं इस कोड को थोड़ा सा आपको दोबारा से एक्सप्लेन कर देता हूँ। व्यूअर्स मैंने क्या काम किया, जस्ट एको से, क्योंकि मैं प्रिंट कराना चाह रहा हूँ, उसके बाद मैंने जस्ट ये अपनी आसानी के लिए यहाँ पर, अ, ये दे दिया कि टुडे इज़, और फिर व्यूअर्स कॉन्कैटिनेशन आपको पता है स्ट्रिंग और फंक्शन के बीच के अंदर हम लोग जब कॉन्कैटिनेशन हमें लगानी पड़ती है कभी। और व्यूअर्स फिर उसके बाद हमने डेट प्रिंट कराई है। अब डेट मैंने आपको बताया आप एस से जे से भी प्रिंट करा सकते हैं, जिस तरह से आप प्रिंट कराना चाहें। मैंने यहाँ पे ये सब कुछ आपको करके दिखाया। और उसके बाद डेट, और फिर उसके बाद हमने, आ, उसके बाद हमने वैसे ही ऑफ, जिस तरह से जो बीच में जिस तरह से हम डिस्टिंक्शन करना चाहें हमारी मर्ज़ी है। और उसके बाद हमने एक और, आ, उसका करेक्टर यूज़ किया एफ मंथ लाने के लिए, फिर एयर, फिर उसके बाद एच के लिए आवर्स यानी टाइम शो करना चाह रहे हैं, आई की मिनट्स के लिए आई, और एस के लिए सेकंड, और फिर और ए एम पी एम के लिए कैपिटल या स्मॉल ए एम पी एम, जिस तरह से आप शो करना चाहें। तो व्यूअर्स इसका आपको आइडिया हो गया होगा कि पीएचपी के अंदर टाइम एंड डेट हम लोग किस तरह से शो करते हैं। तो बहुत सारे इसके तरीके हैं, बहुत सारे, आप ज़ीरो वन, आप सिर्फ वन टू से भी शो करा सकते हैं। तो व्यूअर्स मुझे उम्मीद है कि आपको ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। और हमारी अगली वीडियोस का वेट कीजिए और मेरी प्रीवियस वीडियोस देखिए और फीडबैक भी दीजिए। vdotutorials.com पर ज़रूर आइए और हमारा urdu video lecture चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसके अंदर आपको आईटी के हवाले से बहुत सारी वीडियोस मिलेंगी। तो व्यूअर्स, अगली वीडियोस के लिए mohammad fayyaz को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।